34 का देखिए, 34 का क्या हो जाएगा, 34 का देख रहे हो आप, इसका बी हो जाएगा, यानी जो फ्रांस है, फ्रांस हो जाएगा लॉरेन क्षेत्र। यूक्रेन, यूक्रेन क्या होगा, क्रिया रोग क्षय क्षेत्र। जर्मनी, जर्मनी हो जाएगा साल गिल्टर। और यूएसए, यूएसए हो जाएगा मसावी। चलते हैं 35 क्वेश्चन में, निम्नलिखित को भारत में अंबारीय जहाज रानी 2001 के घटते क्रम में श्रेणीबद्ध कीजिए। तो इसमें घटते क्रम में 35 में क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा बी, यानी मुंबई, कांडला, चेन्नई और विशाखापट्टनम। नेक्स्ट 2008, निम्नलिखित में कौन स्वच्छंद उद्योग का उदाहरण है? तो इलेक्ट्रॉनिक अवयवों का विनिर्माण जो है एक स्वच्छंद उद्योग है। अर्थव्यवस्था का कौन सा खंड टिकाऊ आर्थिक विकास के लिए कम आवश्यक है? तो प्राथमिक जो है वो कम आवश्यक है। नेक्स्ट 38 में चलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा अनवीकरणीय संसाधन समझा जाता है? तो जिसमें अनवीकरणीय क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, कोयला हो जाएगा, क्योंकि बाकी सबका हो सकता है, जैसे जल है, पशु है और वन है। उसके बाद चलिए 39 में कृषि दक्षता के माप विधि किसने विकसित की थी? SS Bhatia, RL Singh, S Chatterjee. देखिए क्वेश्चन फिर से रिपीटेड किया है, इसके नेक्स्ट भी पूछा था, तो इसका क्या हो जाएगा, SS Bhatia. Next 40, भारी उद्योग की स्थापना के लिए कौन सा आदर्श संयोजन है? तो सबसे आदर्श संयोजन कोयला, विद्युत, बाजार, ये तीनों चीज़ होगा। नेक्स्ट 2008 में 41 देखते हैं, वॉन थ्यूनेन मॉडल के अनुसार एकांतिक क्षेत्र में केंद्रीय नगर को घेरते हुए भूमि उपयोग के खंडों में चार निम्नलिखित है, जैसे दिया है, पहला ईंधन, लकड़ी और काष्ठ, दूसरा गहन सस्य कृषि जिसमें चारण, कंदमूल की फसल, तीन में है शस्य कृषि यानी पत्ती और चारागाह के साथ, और चौथा है बाजार, बागवानी और ताज़ा दूध। अब देखिए यहाँ कूट दिया हुआ है, तो कूट में क्या हो जाएगा 41 का बिल्कुल सही सी हो जाएगा, यानी सबसे पहले 4 नंबर होगा, फिर 1, फिर 2, फिर 3, यानी सबसे पहले बाजार और बागवानी और ताज़ा दूध, ये एक में होगा। फिर हो जाएगा ईंधन और लकड़ी और काष्ठ, फिर आपका हो जाएगा गहन शस्य कृषि, उसके बाद हो जाएगा शस्य कृषि या परती। नेक्स्ट चलते हैं 42 नंबर, निम्नलिखित में से किसने शस्य संयोजन विधि को सर्वप्रथम सूत्रबद्ध किया था? तो जो शस्य संयोजन विधि है उसको सर्वप्रथम जो है बीवर महोदय ने किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन 43, जापान कथन, जापान एक विकसित देश है, कारण देश के विकास के लिए उसके प्राकृतिक संसाधनों का देश के भीतर होना नितांत आवश्यक है। तो देखिए इसका ए और बी दोनों सत्य है, परंतु उसका कारण बिल्कुल सही नहीं है। ये क्वेश्चन देखिए अभी इसके पहले ही आया था, तो ये रिपीटेड देख लीजिए किस प्रकार कर रहा है। वेबर द्वारा प्रस्तावित औद्योगिकरण के सिद्धांत का नाम बताइए। तो बताइए वेबर द्वारा जो है वो क्या हो जाएगा इसका? तो इसका हो जाएगा परिवहन लागत सिद्धांत, संसाधन आधारित सिद्धांत, या तो परिवहन जानते हैं हम लोग स्वच्छंद फुटलूज उद्योग सिद्धांत या श्रम आधारित। तो क्या हो जाएगा इसका? परिवहन लागत सिद्धांत हो जाएगा वेबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, कृषि के विविधीकरण का आधुनिक अवधारणा किससे संबंधित है? तो इसका क्या हो जाएगा? पारिस्थितिकी के रूप से सर्वाधिक उपयुक्त फसलें, तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट, वॉन थ्यूनेन ने किस वर्ष में कृषि भूमि उपयोग के मंडलीकरण का मॉडल विकसित किया था? तो वॉन थ्यूनेन ने कब किया था? 1826 में किया था। निम्नलिखित में से कौन सी फसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बड़े पैमाने की पूर्ति और मांग के लिए उपयोगी है? मिलेट यानी ज्वार बाजरा, चावल, गेहूं और चना। तो बताइए इसमें से क्या हो जाएगा? 47 का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बड़े पैमाने में पूर्ति और मांग के लिए उपयोगी होती है? तो इसका क्या हो जाएगा? 47 का देखिए आपको क्या लग रहा है, बिल्कुल सही, गेहूं जो है वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बड़े पैमाने पर पूर्ति और मांग के लिए उपयोगी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप में मानसून की उत्पत्ति मुख्यतः किससे संबंधित है? तो जो मानसून की उत्पत्ति है वो क्या होगा? स्थल स्थित मौसमी क्षोभ से संबंधित है। अब 2007 का क्वेश्चन में चलते हैं। उत्तरी अटलांटिक महासागरीय मार्ग विश्व का सर्वाधिक महत्वपूर्ण मार्ग है, क्योंकि, तो ये क्यों सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? क्योंकि दोनों किनारों पर विकसित देश है, इसीलिए उत्तरी अटलांटिक का जो मार्ग है वो विश्व में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित से कौन सी बागवानी कृषि नहीं है? तो जो चाय की कृषि है, चाय की कृषि, कॉफ़ी की कृषि, रबर लेटेक्स उत्पादन या सोयाबीन। तो जो सोयाबीन है वो बागवानी की कृषि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन 51, वेबर का सिद्धांत देखिए परिवहन लागत पर आधारित है, परंतु इसमें इस तथ्य की उपेक्षा की गई है कि भाड़ा दर सर्वदा दूरी के अनुपात में नहीं बढ़ सकता। कारण, यद्यपि भाड़ा दर कच्चे माल और तैयार माल के लिए समान नहीं हो सकता। तो क्या होगा इसका? ए सही है परंतु आर गलत है।
नेक्स्ट 52, कपास की कृषि के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी है, तो लेटराइट मिट्टी, रेगर मिट्टी, रेतीली मिट्टी या दोमट मिट्टी। तो कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी हो जाएगी? तो रेगर मिट्टी हो जाएगी। अब देखिए दिया हुआ तत्काल साफ किए गए वनों की अछूती मिट्टियां कॉफ़ी के सर्वोच्च उत्पादन के लिए उत्तरदायी है। कारण, कॉफ़ी एक मिट्टी रोचक फसल है। तो क्या होगा? सही है, ए और बी दोनों सत्य है, मतलब कथन और कारण, लेकिन व्याख्या सही नहीं है। नेक्स्ट देखिए जून 2007, भारत के निम्नलिखित इस्पात संयंत्रों में से किस संयंत्र की बेवर द्वारा प्रतिपादित आदर्श स्थानिक त्रिभुज में निम्नतम स्थानीकरण लागत है? तो इसका बोकारो होगा, भिलाई होगा, राउरकेला होगा या दुर्गापुर। तो इसका क्या हो जाएगा? बोकारो हो जाएगा। नेक्स्ट 55, जैसे फसल पर अनेक कारणों के दुष्प्रभाव की संभावना होती है, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण कारण है, तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या हो जाएगा? सबसे महत्वपूर्ण कारण है मारक कीटों एवं बीमारियों का आक्रमण, यानी ऑप्शन बी। नेक्स्ट 56, टाफे के परिवहन मॉडल में कई विकास की अवस्थाएं हैं, इन अवस्थाओं की संख्या क्या है? तो इस टाफे का कितना अवस्थाएं हैं? 6 हैं, तो 6 हो जाएगा। नेक्स्ट है, कृषि का मशीनीकरण किन देशों के लिए सबसे उपयुक्त है? तो जो कृषि का मशीनीकरण होगा वो जो है विस्तृत कृषि भूमि वाले देशों के लिए, जो विस्तृत कृषि भूमि है उनके लिए अच्छा होगा, क्योंकि जानते हैं जब ज़मीन क्या होगा बहुत ज़्यादा होगा तो उसमें कृषि करने के लिए आसानी से मशीन को चलाया जा सकता है, लेकिन जहाँ खेत छोटा छोटा होगा वहाँ पे आप बड़े बड़े ट्रैक्टर वगैरह चलाने में क्या होता है, दिक्कत होता है, इसलिए यह ऑप्शन होगा। नेक्स्ट चलते हैं 58, निम्नलिखित में से किस फसल की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भारी मात्रा प्रवेश करती है? तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सबसे ज़्यादा किसका है? तो गेहूं का है। इसके पहले भी इस क्वेश्चन को पूछा गया है। नेक्स्ट क्या है, विश्व में हरी चाय का सर्वप्रमुख उत्पादक देश क्या है? तो हरी चाय का सर्वप्रमुख उत्पादक देश जो है वो चीन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, दिसंबर 2006, resources are not the become, संसाधन की यह परिभाषा किसने दी है? वॉन थ्यूनेन या जिमरमैन? तो ये जिमरमैन की बहुत ही प्रसिद्ध बोल सकते हैं डिफिनेशन है और बिल्कुल सही है। फसल संयोजन का परिकलन के आधार पर किया जाता है। तो फसल संयोजन जो है वो एक क्षेत्र में फसलों का दर्जाकरण के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक स्वच्छंद उद्योग है? तो जो हथकरघा उद्योग है वो क्या है, एक स्वच्छंद उद्योग है। नेक्स्ट है आइसोडापेन का संबंध है, तो स्टार्ट कर 2011 में भी देखिए आइसोडापेन से पूछा गया था क्वेश्चन, तो अभी फिर आपको पूछा गया है, तो इसका क्या होगा, समतुल्य परिवहन लागत की रेखा है। तो आइसोडापेन क्या है, समतुल्य परिवहन लागत की रेखा है। नेक्स्ट है 64, निम्नलिखित में से कौन सी परिवहन प्रणाली से संबंधित नहीं है? Von Thunen theory, distance decay functions, principle of least effort या सेंट्रल प्लेस थ्योरी। तो इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये 64 नंबर में हम लोग हैं अभी, बिल्कुल सही। सेंट्रल प्लेस थ्योरी जो है वो परिवहन प्रणाली से संबंधित नहीं है। परिवहन प्रणाली से संबंधित क्या क्या है, तो von Thunen theory, distance decay functions और प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एफर्ट, ये तीनों संबंधित है। नेक्स्ट 65, कौन सा संसाधन नवीकरणीय है? तो देखिए तेल, कोयला, लोहा और भूमि, तो ये तो आप सब बता सकते हो, बिल्कुल सही सोच रहे हो। तो भूमि जो है वो कौन सा नवीकरणीय संसाधन है? तो भूमि जो है वो क्या है, नवीकरणीय संसाधन है, लेकिन तेल, कोयला और लोहा जो है ये नहीं होगा। नेक्स्ट है 66, तो व्यापारिक पैमाने पर पशुपालन विकसित हुआ है मानसून प्रदेश में, सवाना प्रदेश में, साहिल प्रदेश में। तो क्या हो जाएगा इसका, तो प्रेरी प्रदेश हो जाएगा 66 का। देखिए जस्ट अब 21 नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, भूगोलवेत्ता और सिद्धांत। तो देखिए 21 में भूगोलवेत्ता दिया हुआ है, तो कौन से जो लॉस हैं, लॉस का क्या हो जाएगा, लॉस का देखिए यहाँ दिया पुंज सिद्धांत, बाजार क्षेत्र अवस्थी सिद्धांत, न्यूनतम लागत, गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत। तो जैसे हम लोग जानते हैं कि लॉस का जो है बाजार क्षेत्र अवस्थी सिद्धांत है, तो इसका 1 और 2 होगा। तो देखिए यहाँ भी 2 है और यहाँ भी 2 है।
मम्मी के साइड मत जाना।
तो उसके बाद देखते हैं बेबर, बेबर का क्या है, न्यूनतम लागत सिद्धांत। तो उस हिसाब से हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। यानी आपका लॉस का हो जाएगा बाजार क्षेत्र अवस्थित सिद्धांत, बेबर न्यूनतम लागत सिद्धांत दिए थे, और थॉमसन जो हैं इन्होंने पुंज सिद्धांत दिया था, और रेले जो है गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत दिए थे।
नेक्स्ट 22 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी कृषि प्रणाली औद्योगिक क्रांति का शिशु के रूप में वर्णित की जाती है? तो देखिए आप दिया हुआ है ऑप्शन यहाँ पे सघन जीवन निर्वाह जुताई, पशुपालन फॉर्म, जीवन निर्वाह जुताई या सामूहिक खेती। तो 22 का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? 22 का डी नंबर हो जाएगा, यानी सामूहिक खेती जो है वो औद्योगिक क्रांति का शिशु के रूप में वर्णित की जाती है सामूहिक खेती को। नेक्स्ट है विद्वान और प्रतिरूप, von Thunen, Julien Wolpert, W W Leontief and Torstein Hagerstein. यहाँ प्रतिरूप दिया है, तो वॉन थ्यूनेन ने कौन सा प्रतिरूप दिया था? 20 इसका क्वेश्चन नंबर क्या है? 23 में अभी हम लोग हैं, तो बताइए क्या हो जाएगा इसका। देखिए वॉन थ्यूनेन भूमि उपयोग केंद्र यानी डी हो जाएगा। देखिए डी में है। उसके बाद है जूलियन बॉलपार्ट, जूलियन बॉलपार्ट हो जाएगा निर्णायक कार्य प्रतिरूप। वॉन थ्यूनेन का भूमि उपयोग संकेंद्रण, जूलियन बॉलपार्ट इसका हो जाएगा डी। जूलियन बॉलपार्ट निर्णायक कार्य प्रतिरूप, डब्ल्यू डब्ल्यू लियोन्टीफ, तो डब्ल्यू डब्ल्यू लियोन्टीफ जो है इनका हो जाएगा आगत निर्गत प्रतिरूप, इन्होंने सिद्धांत दिया है। और टोरेस्टेन हेगरस्टेन इन्होंने विसरण प्रतिरूप सिद्धांत दिया है। तो फ्रेंड्स अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्द से जल्द सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें, क्योंकि मैं रोज़ जो है वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, इसलिए आप उसको दबा दें फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक स्वतंत्र उद्योग है? लौह इस्पात उद्योग, मोटर गाड़ी उद्योग, सीमेंट उद्योग और वस्त्र उद्योग। तो इसका हो जाएगा क्या? सूती वस्त्र उद्योग जो है एक स्वतंत्र उद्योग है। टाफे द्वारा दिया गया परिवहन मार्ग विकास प्रतिरूप उनके किस अध्ययन पर आधारित है? इथोपिया और मिस्र, सूडान और नाइजीरिया, कीनिया और नाइजीरिया, घाना और नाइजीरिया। तो फ्रेंड्स इसका क्या हो जाएगा? सूडान और नाइजीरिया हो जाएगा। नेक्स्ट 26, निम्नलिखित में से किस बंदरगाह के पास लौह इस्पात के निर्यात हेतु एक बाह्य पोताश्रय है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा विशाखापट्टनम जो है विशाखापट्टनम के पास है।
विशाखापट्टनम। उसके बाद है लौह इस्पात उद्योग की स्थापना के लिए निम्न में से कौन सा आदर्श समायोजन होगा? तो इसमें देखिए कौन सा आदर्श समायोजन होगा, तो कोयला, लौह अयस्क, जल, ये जो है ये आदर्श समायोजन होगा। नेक्स्ट देखिए, हिटलेसी ने विश्व में कितने कृषि प्रणालियों को पहचाना था? तो हिटलेसी महोदय जो है वो 13 कृषि प्रदेशों को पहचाने थे। कितना हो जाएगा? 13, 13 हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सूची दिया हुआ है वेनेजुएला, चीन, नीदरलैंड, फ्रांस, और यहाँ दिया हुआ है कहाँ पे क्या प्रसिद्ध है। तो इसका देखिए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, वेनेजुएला जो है वो वहाँ पेट्रोलियम, चीन स्थूल ईंधन, नीदरलैंड वायु शक्ति और फ्रांस जो है वो परमाणु शक्ति। तो यहाँ पे क्या है, बिल्कुल सही है, तो ये ए हो जाएगा इसका, यानी वेनेजुएला पेट्रोलियम, चीन स्थूल ईंधन, नीदरलैंड वायु शक्ति और फ्रांस परमाणु शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, 30 क्वेश्चन। टंगस्टन कोबाल्ट यहाँ एक तरफ दिया हुआ है और यहाँ पे उसका देश दिया है, तुमको मिलान करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो टंगस्टन है वो कहाँ होता है, तो टंगस्टन जो है चीन में है, तो यहाँ भी 2 है, यहाँ भी 2 है। उसके बाद वाला चलिए चलते हैं कोबाल्ट, कोबाल्ट का जाम्बिया, तो दोनों जगह जाम्बिया दिया हुआ है। नेक्स्ट देखिए क्रोमियम, तो क्रोमियम का क्या है, दक्षिणी अफ्रीका होगा। तो ये जो UGC net है ना वो बहुत कंफ्यूज करता है एग्ज़ाम में, तो संभल के फ्रेंड्स, थोड़ा भी गड़बड़ करोगे तो एक मार्क्स चला जाएगा। तो देखिए इसका क्या हो जाएगा, इसका बी हो जाएगा, ए होगा 30 का ना, हाँ डी हो जाएगा फ्रेंड्स, डी यानी दोनों का सेम था ना, यानी tungsten, just minute friends, tungsten का हो जाएगा चीन, कोबाल्ट का बताएं आपको जाम्बिया, क्रोमियम का दक्षिणी अफ्रीका और मैग्नीज का यूक्रेन। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 31। कुछ शीतोष्ण प्रदेशों में घास के मैदान उपजाऊ भूमि में परिवर्तित कर दिए गए हैं। कारण इन भागों में तापमान कम होना वर्षा को अधिक प्रभावी बनाता है। तो इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही है ये, यानी ए और आर दोनों सत्य है और आर ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट जून 2019 में चलेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 32, कौन सा जैविक संसाधन है? तो जो इसमें कोयला जो है वो क्या है, एक जैविक संसाधन है। निम्नलिखित में कौन सा निम्नतम मूल्य के सिद्धांत पर आधारित है? तो इसमें क्या हो जाएगा, देखिए बेवर का सिद्धांत जो है वो क्या है, न्यूनतम मूल्य पर आधारित है।
हो गया ना।
34 का देखिए, 34 का क्या हो जाएगा, 34 का देख रहे हो आप, इसका बी हो जाएगा, यानी जो फ्रांस है, फ्रांस हो जाएगा लॉरेन क्षेत्र। यूक्रेन, यूक्रेन क्या होगा, क्रिया रोग क्षय क्षेत्र। जर्मनी, जर्मनी हो जाएगा साल गिल्टर। और यूएसए, यूएसए हो जाएगा मसावी। चलते हैं 35 क्वेश्चन में, निम्नलिखित को भारत में अंबारीय जहाज रानी 2001 के घटते क्रम में श्रेणीबद्ध कीजिए। तो इसमें घटते क्रम में 35 में क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा बी, यानी मुंबई, कांडला, चेन्नई और विशाखापट्टनम। नेक्स्ट 2008, निम्नलिखित में कौन स्वच्छंद उद्योग का उदाहरण है? तो इलेक्ट्रॉनिक अवयवों का विनिर्माण जो है एक स्वच्छंद उद्योग है। अर्थव्यवस्था का कौन सा खंड टिकाऊ आर्थिक विकास के लिए कम आवश्यक है? तो प्राथमिक जो है वो कम आवश्यक है। नेक्स्ट 38 में चलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा अनवीकरणीय संसाधन समझा जाता है? तो जिसमें अनवीकरणीय क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, कोयला हो जाएगा, क्योंकि बाकी सबका हो सकता है, जैसे जल है, पशु है और वन है। उसके बाद चलिए 39 में कृषि दक्षता के माप विधि किसने विकसित की थी? SS Bhatia, RL Singh, S Chatterjee. देखिए क्वेश्चन फिर से रिपीटेड किया है, इसके नेक्स्ट भी पूछा था, तो इसका क्या हो जाएगा, SS Bhatia. Next 40, भारी उद्योग की स्थापना के लिए कौन सा आदर्श संयोजन है? तो सबसे आदर्श संयोजन कोयला, विद्युत, बाजार, ये तीनों चीज़ होगा। नेक्स्ट 2008 में 41 देखते हैं, वॉन थ्यूनेन मॉडल के अनुसार एकांतिक क्षेत्र में केंद्रीय नगर को घेरते हुए भूमि उपयोग के खंडों में चार निम्नलिखित है, जैसे दिया है, पहला ईंधन, लकड़ी और काष्ठ, दूसरा गहन सस्य कृषि जिसमें चारण, कंदमूल की फसल, तीन में है सस्य कृषि यानी परती और चारागाह के साथ, और चौथा है बाजार, बागवानी और ताज़ा दूध। अब देखिए यहाँ कूट दिया हुआ है, तो कूट में क्या हो जाएगा, 41 का बिल्कुल सही सी हो जाएगा, यानी सबसे पहले 4 नंबर होगा, फिर 1, फिर 2, फिर 3, यानी सबसे पहले बाजार और बागवानी और ताज़ा दूध, ये एक में होगा। फिर हो जाएगा ईंधन और लकड़ी और काष्ठ, फिर आपका हो जाएगा गहन सस्य कृषि, उसके बाद हो जाएगा सस्य कृषि या परती। नेक्स्ट चलते हैं 42 नंबर, निम्नलिखित में से किसने सस्य संयोजन विधि को सर्वप्रथम सूत्रबद्ध किया था? तो जो सस्य संयोजन विधि है उसको सर्वप्रथम जो है वीवर महोदय ने किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन 43, जापान कथन, जापान एक विकसित देश है, कारण देश के विकास के लिए उसके प्राकृतिक संसाधनों का देश के होना नितांत आवश्यक है। तो देखिए इसका ए और बी दोनों सत्य है, परंतु उसका कारण बिल्कुल सही नहीं है। ये क्वेश्चन देखिए अभी इसके पहले ही आया था, तो ये रिपीटेड देख लीजिए किस प्रकार कर रहा है। बेबर द्वारा प्रस्तावित औद्योगिकरण के सिद्धांत का नाम बताइए। तो बताइए बेबर द्वारा जो है वो क्या हो जाएगा इसका? तो इसका हो जाएगा परिवहन लागत सिद्धांत, संसाधन आधारित सिद्धांत, या तो परिवहन जानते हैं हम लोग स्वच्छंद फुटलूज उद्योग सिद्धांत या श्रम आधारित। तो क्या हो जाएगा इसका? परिवहन लागत सिद्धांत हो जाएगा बेबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, कृषि के विविधीकरण का आधुनिक अवधारणा किससे संबंधित है? तो इसका क्या हो जाएगा? पारिस्थितिकी के रूप से सर्वाधिक उपयुक्त फसलें, तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट, वॉन थ्यूनेन ने किस वर्ष में कृषि भूमि उपयोग के मंडलीकरण का मॉडल विकसित किया था? तो वॉन थ्यूनेन ने कब किया था? 1826 में किया था। निम्नलिखित में से कौन सी फसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बड़े पैमाने की पूर्ति और मांग के लिए उपयोगी है? मिलेट यानी ज्वार बाजरा, चावल, गेहूं और चना। तो बताइए इसमें से क्या हो जाएगा? 47 का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बड़े पैमाने में पूर्ति और मांग के लिए उपयोगी होती है? तो इसका क्या हो जाएगा? 47 का देखिए आपको क्या लग रहा है, बिल्कुल सही, गेहूं जो है वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बड़े पैमाने पर पूर्ति और मांग के लिए उपयोगी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप में मानसून की उत्पत्ति मुख्यतः किससे संबंधित है? तो जो मानसून की उत्पत्ति है वो क्या होगा? स्थल स्थित मौसमी क्षोभ से संबंधित है। अब 2007 का क्वेश्चन में चलते हैं। उत्तरी अटलांटिक महासागरीय मार्ग विश्व का सर्वाधिक महत्वपूर्ण मार्ग है, क्योंकि, तो ये क्यों सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? क्योंकि दोनों किनारों पर विकसित देश है, इसीलिए उत्तरी अटलांटिक का जो मार्ग है वो विश्व में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बागवानी कृषि नहीं है? तो जो चाय की कृषि है, चाय की कृषि, कॉफ़ी की कृषि, रबर लेटेक्स उत्पादन या सोयाबीन। तो जो सोयाबीन है वो बागवानी की कृषि नहीं है।